Pabiben Rabari. लगन और सही नीयत के साथ अगर काम किया जाए तो सफलता सिर झुकाकर हमारे सामने खड़ी हो जाएगी। आज की सक्सेस स्टोरी में एक ऐसी साधारण महिला की कहानी है जो एक छोटे से समुदाय से आने के बावजूद लोगों के लिए प्रेरणा का स्रोत है। इस महिला ने धागों से कढ़ाई करते हुए कई महिला कारीगरों के जीवन में परिवर्तन कर दिया है। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं पाबीबेन रबारी के बारे में, जो पाबीबेन डॉट कॉम की संस्थापक हैं। पाबीबेन ने गुजरात के कच्छ में स्थित महिला कारीगरों की पहली फर्म को जन्म दिया। एक ऐसी ही शख्सियत है गुजरात के कच्छ ज़िले के एक छोटे से गाँव भदरोई की रहने वाली पाबीबेन रबारी, जिन्होंने अपने हुनर के बल पर 20 लाख रुपए सालाना के टर्नओवर का बिज़नेस खड़ा कर दिया है। आइए जानते हैं पाबीबेन रबारी के जीवन की कहानी। पाबीबेन का जीवन काफ़ी संघर्षों से भरा रहा। बचपन में ही पाबीबेन रबारी के पिता का देहांत हो गया और घर की सारी ज़िम्मेदारी उनकी माँ के कंधों पर आ गई। ऐसे में परिवार का खर्च चलाने के लिए पाबीबेन रबारी ने अपनी माँ की मदद करनी शुरू कर दी। उन्होंने लगभग एक साल तक एक रुपए में लोगों के घरों में पानी भरने का काम किया। घर की आर्थिक स्थिति खराब होने के कारण पाबीबेन को चौथी के बाद पढ़ने का मौका नहीं मिला। दिन भर काम करने के बाद जैसे ही पाबीबेन रबारी को समय मिलता था, वो अपनी माँ से कढ़ाई का काम सीखना शुरू कर देती थी। बता दें कि पारंपरिक कढ़ाई बुनाई में काफ़ी बारीक काम होता है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में पाबीबेन रबारी को एक पारंपरिक कला संस्था के साथ काम करने का मौका मिला, जहां उन्होंने इस कला को हरी जरी नाम दिया और धीरे धीरे पाबीबेन रबारी ने हरी जरी नाम की कढ़ाई करने में महारत हासिल कर ली। पाबीबेन ने काफ़ी लंबे समय तक इस संस्था के साथ काम किया, जहां उन्हें तीन सौ रुपये तनख्वाह मिलती थी। पाबीबेन जैसे अपने कला को लेकर आगे बढ़ रही थी कि तभी उनकी शादी हो गई। इस दौरान उनकी शादी में कुछ विदेशी लोग भी आए, जिन्हें हाथ से बनाए खास तरह के बैग भेंट में दिए गए। विदेशी लोगों को पाबीबेन का ये भेंट बेहद ही पसंद आया। विदेशी लोगों ने पाबीबेन के इस बैग को पाबी बैग का नाम दे दिया। विदेशियों की इस तारीफ के बाद पाबीबेन के ससुराल वालों ने भी इनका साथ दिया। इसके बाद गांव की महिलाओं के साथ मिलकर पाबीबेन ने अपनी फर्म बनाई, जिसका नाम रखा पाबीबेन डॉट कॉम। उनके इस फर्म को पहला ऑर्डर सत्तर हज़ार का मिला, जबकि आज कंपनी का सालाना टर्नओवर बीस लाख रुपए तक पहुंच चुका है। पॉबी बेन के बैग को Bollywood film luck boy chance में भी यूज़ किया गया है। जर्मनी, अमेरिका, लंदन जैसे कई शहरों में इनके पाबी बैग की मांग है। सरकार ने भी 2016 में जानकी देवी बजाज पुरस्कार से पाबीबेन रबारी को सम्मानित किया। आज देश भर में पाबीबेन डॉट कॉम जाना पहचाना नाम है।